हेलो, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं Dr. Uttam Kumar Lenka। मैं consultant dermatologist, trichologist and cosmetologist हूं। मैं कोलकाता में काम करता हूं। मैं स्किन और हेयर को लेकर बहुत सारा वीडियोस बनाता हूं, एजुकेशनल वीडियोस जो हिंदी में रहता है, जो आप सभी के लिए समझने के लिए आसान होता है। अगर आपको ऐसे वीडियोस में इंटरेस्ट है तो आप मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो आज हम एक टॉपिक लेके आए हैं जो बहुत ही कॉमन है, बहुत सारे लोग को पाया जाता है। ज़्यादा कुछ इसमें डिफ़िकल्टीज यानी कुछ तकलीफ नहीं होता है, लेकिन देखने में ख़राब लगता है। हाँ, ऐसा एक बीमारी है जिसको हम आ, हिंदी में बोलते हैं Sehua और Siuli बोलते हैं कभी-कभी, और हम लोग वेस्ट बंगाल में इसको Chhuli बोलते हैं और उड़ीसा में इसको लोग phula chhau बोली बोल के बोलते हैं। तो चलिए समझते हैं कि ये बीमारी क्या है, किसको होता है, कहाँ होता है, क्यों होता है, अगर इसे होता है तो इसका इलाज कैसे किया जाता है। तो ये एक फंगल इन्फेक्शन है और एक मालासेजिया फरफर नाम के एक फंगस है जो नॉर्मली सबके स्किन में, सबके बॉडी में रहता है, लेकिन ये बीमारी नहीं करता है। लेकिन कुछ कुछ केसेस में उसको अगर अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है तब ये बीमारी पैदा करता है। तो वो क्या-क्या अच्छा एनवायरनमेंट है, यानी कौन सा परिवेश में, कौन सा रिस्क फैक्टर में उसको अच्छा ग्रोथ करने का चांस मिलता है, मौका मिलता है। फर्स्ट है, अगर आप हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट में रहते हैं, यानी कोई गर्म वाला जगह में अगर आप रहते हैं जहाँ पे ज़्यादा पसीना होता है, तो उस जगह में ये फंगस को ग्रोथ करने का मौका मिलता है। तो ये फंगस का दो फॉर्म होता है, एक होता है ईस्ट फॉर्म, एक होता है माइसेलियल फॉर्म। तो ईस्ट फॉर्म यानी वो गोल गोल होकर रहता है, उस टाइम में उसको कोई बीमारी नहीं करता है, लेकिन अगर उसको अच्छा क्लाइमेट मिलता है, एनवायरनमेंट मिलता है, तो वहाँ पे वो माइसेलिया फॉर्म में होता है, यानी पैथोलॉजिकल फॉर्म में चला जाता है, तब ये बीमारी पैदा, पैदा करता है। तो इसमें क्या होता है, हॉट एंड ह्यूमन क्लाइमेट में ये फंगस ग्रोथ करके आपका वाइट वाइट पैचेस करता है। और क्या कॉजेस हो सकता है, जिस लोगों का ज़्यादा स्वेटिंग होता है, जिन लोगों का बहुत ज़्यादा पसीना होता है तब होता है। अगर किसी का इम्यून सप्रेशन है, यानी किसी का इम्यूनिटी थोड़ा कम है, तो फंगस वहाँ पे ज़्यादा ग्रोथ करता है। तो किस किस लोग का, जो लोग स्टीरॉइड अगर लगा, लगा रहे हैं बहुत दिन से, या स्टीरॉइड खा से खा रहे हैं, नहीं तो कोई कैंसर का दवाई चल रहा है, नहीं तो कोई बहुत दिन से उनका डायबिटीज़ है, किसी का वैसे कुछ और कुछ इम्यून कॉम्प्रोमाइज कंडीशन है जैसे एच आई वी हुआ, तो इन लोगों में ये ज़्यादा फंगस ग्रोथ करता है। और किस में हो सकता है, जो लोग ज़्यादा ऑयल लगाते हैं और एक स्टीरॉयड जो खाते हैं उनका भी हो सकता है। और एक होता है आपका कुशिंग सिंड्रोम, जिसमें बॉडी के अंदर से ज़्यादा स्टीरॉयड निकलता है। कुशिंग सिंड्रोम एक बीमारी है जिसमें इम्यूनिटी भी कम हो जाता है, तो वहाँ पे भी ये छोटे मोटे फंगस जो नॉर्मल हेल्दी लोग में इन्फेक्शन नहीं करा पाते हैं, इन लोगों में इन्फेक्शन करते हैं। तो ये इन्फेक्शन दिखता कैसा है? ये इन्फेक्शन एक्चुअली हमारा फेस में होता है, कौन कौन सा जगह में ज़्यादा होता है, फेस में होता है, चेस्ट में होता है, ये एक्सिला यानी बगल में होता है, पीठ में होता है, बैक में होता है, कभी-कभी हाथ और पैर में होता है।
ये जगह में ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि ये जगह में सेबासियस ग्लैंड, ऑयल ग्लैंड ज़्यादा रहता है। हमारा बॉडी में जहाँ पे ऑयल ग्लैंड ज़्यादा रहता है वहाँ पे ज़्यादा ऑयल सिक्रेट होता है और ये ऑयल होता है ये फंगस के लिए फूड यानी खाना। तो ये खाना खा के वो वहाँ पे फलता है फूलता है। तो ये जगह में ये फंगस ग्रोथ करके क्या करता है, हमारा जो मेलानिन नाम के प्रोटीन रहता है यानी मेलानोसाइट्स बोल के जो सेल रहता है उनका डिसरेगुलेशन करते हैं, यानी कभी-कभी वहाँ से ज़्यादा मेलानिन प्रोडक्शन करते हैं, कभी-कभी कम मेलानिन प्रोडक्शन करते हैं। ज़्यादातर केसेस में कम मेलानिन प्रोडक्शन होता है ना, यानी मेलानिन पिगमेंट को कम कर देते हैं, जिसके वजह से वो जगह सफ़ेद हो जाता है, वाइट वाइट दिखता है। तो जो पेशेंट आता है हमारे पास कैसे आता है, वो बोलता है कि ये क्या हो गया, देखिए सादा सादा इतना वाइट वाइट स्पॉट हो गया है बहुत दिन से। वो समर में ज़्यादा दिखता है, विंटर में थोड़ा कम दिखता है और नहाने के बाद और ज़्यादा प्रोमिनेंट यानी ज़्यादा उभर के दिखता है। तो अगर ऐसा किसी का है, छोटा छोटा वाइट स्पॉट है, नहीं तो छोटा छोटा हो, बहुत दिन रहने के बाद बड़ा बड़ा भी हो जाता है, तो ऐसा प्रॉब्लम हो तो आप डॉक्टर के पास जाके दिखाइए। और इसके लिए आपका जो डर्माटोलॉजिस्ट यानी स्किन का डॉक्टर ही सबसे बेस्ट डॉक्टर है इसको इलाज करने के लिए। तो कभी-कभी ये काला काला भी दिखता है और ये ज़्यादातर खुजली वुजली ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी किसी किसी में खुजली होता है, थोड़ा बहुत पापड़ी यानी स्केल्स निकलता है, फाइन स्केल्स निकलता है। तो इसका इलाज कोई ज़्यादा देर नहीं लगता है, कोई डिफ़िकल्ट वाला ट्रीटमेंट नहीं है। आप डर्माटोलॉजिस्ट के पास जाने के बाद वो देख के ही इसका डायग्नोसिस कर सकता है कि आपको ये फंगल इन्फेक्शन है। और कभी-कभी अगर कन्फ्यूजन होता है, क्यों कन्फ्यूजन होता है, कुछ कुछ स्किन का बीमारी है जो देखने में ही ऐसा लग सकता है। क्या क्या बीमारी होता है ऐसा? एक होता है पिट्रियासिस अल्बा, ये जैसे Pityrisis/Tinea Versicolor, हम लोग इसको इंग्लिश में टिनिया वर्सिकलर भी बोलते हैं। वैसा एक होता है पिट्रियासिस अल्बा, जो चेहरा में सादा सादा वाइट वाइट स्पॉट होता है, बच्चों में जिसका एक्जिमा ज़्यादा टेंडेंसी रहता है उन लोगों को होता है। और एक होता है अर्ली विटिलिगो, यानी कभी अगर सफ़ेदी का बीमारी शुरू होने वाला है तभी ऐसा दिख सकता है। एक पिट्रियासिस रोजिया होता है, वो भी ऐसा थोड़ा बहुत अर्ली स्टेज में दिख सकता है। तो ये बहुत सारा कंडीशंस है जो देखने में एक ही कभी-कभी कंफ्यूजन में लग होता है, तो उस केसेस में डॉक्टर आपको टेस्ट करने के लिए दे सकता है। एक होता है फंगल स्क्रैपिंग टेस्ट, यानी आपका जो डेड स्किन होता है, जो स्केल्स होता है, थोड़ा उसको निकालता है और उसको लेबोरेटरी में भेजता है। तो केओएच स्टेनिंग के बाद उसको पता चलता है कि इसमें फंगस है। एक टिपिकल फंगस का फॉर्म होता है, उसको spaghetti and meat ball appearance बोलता है। उसके बाद कंफर्म हो जाता है डायग्नोसिस। तो अगर डायग्नोसिस कंफर्म हो गया तो आपका ट्रीटमेंट में क्या-क्या होता है। ट्रीटमेंट में आपको जो डॉक्टर के पास जाएंगे वो आपको लगाने के लिए दवाई देगा, जिसमें कीटोकोनाजोल हो सकता है, साइक्लोपायरोक्स हो सकता है, जिसमें आपका मिकोनाजोल हो सकता है, बहुत सारे ऐसे एंटीफंगल हैं। नहीं तो आपको लगाने के लिए शैम्पू दे सकता है, सेल, सेल, सेलेनियम सल्फाइड या जिंक पायरिथोन और कीटोकोनाजोल का शैम्पू आता है, जो माथा में लगाने के बाद उसका जो फेना झाग होता है बदन में देके उसको पाँच सात मिनट रखने के बाद धोने के लिए डॉक्टर आपको सलाह देगा, सजेस्ट करेगा। तो इससे भी ये फंगस मर जाता है। कभी कभी ये ठीक होने के बाद भी दोबारा होता है। ये एक टिपिकल कैरेक्टर है कि बार बार होता रहता है, ठीक हो जाता है फिर दोबारा होता है। तो ये रिकरेंस ही इसका नेचर है। तो इसमें क्या होता है, ओरल एंटीफंगल यानी खाने के लिए कुछ सिस्टमिक दवाई दिया जाता है, जैसे कि ओरल फ्लूकोनाजोल दिया जाता है, आपको ओरल कीटोकोनाजोल दिया जा सकता है, इट्राकोनाजोल दिया जा सकता है। तो इसका डोज आपका बॉडी वेट के हिसाब से, आपका आ, बाकी कंडीशन देख के आपका जो डॉक्टर है वो आपको देगा। आप अपने से मत खाइए इसको। ये खाने से पहले कभी-कभी टेस्ट भी करना पड़ता है, ब्लड टेस्ट करना पड़ता है, आपका लीवर सही है कि नहीं देखना पड़ता है। तो ये जब भी आप कोई खाने वाला दवाई खाते हैं, बिल्कुल अपना डर्मेटोलॉजिस्ट का सलाह सजेशन के बाद ही लीजिए, वैसे अपने से खुद से मत लीजिए। कभी-कभी साइड इफेक्ट भी हो सकता है कुछ दवाई का। तो ये हो गया ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट के बाद आपको प्रिवेंशन यानी क्या करने से आपको ये बार-बार नहीं होगा। हमने जो इसका रिस्क फैक्टर बताया, यानी अगर आपका ज़्यादा पसीना हो रहा है तो तुरंत कोई एक्सरसाइज करने के बाद, कोई स्पोर्ट्स यानी कोई खेल कूद करने के बाद आपको थोड़ा आके नहाना है और आपका वो पसीना को निकाल देना है, नहीं तो पसीना अगर जमे रहेगा तो आपका ये होगा। आपका बॉडी वेट अगर ज़्यादा है तो आपको बॉडी वेट कम करना है, नहीं तो ये पसीना के वजह से ज़्यादा होगा। तो आप मोटा मोटी जिसमें ज़्यादा स्वेटिंग होता है, जिसमें ज़्यादा पसीना होता है, तो वैसे चीज़ को अवॉइड करिए, गर्मी थोड़ा अवॉइड करिए, तो ये मोटा मोटी ठीक ही रहता है। ऐसा कोई सीरियस वाला बात नहीं है, इतना भी कॉन्टैक्जियस नहीं कि छूने से दूसरे को हो जाएगा, लेकिन एकदम क्लोज कॉन्टैक्ट में बहुत टाइम रहने के बाद कभी-कभी एक से दूसरे को हो सकता है। तो कोई डरने वाला चीज़ है ही नहीं, इतना सीरियस नहीं है। लेकिन और एक चीज़ बताएं, ये जो फंगस के थ्रू ये बीमारी होता है, ये फंगस और भी कुछ बीमारी करता है। जैसे हमारा सर में अगर होता है तो आपको डैंड्रफ कर होता है, जिसको हम सेबोरिक डर्मेटाइटिस भी बोलते हैं। और कभी-कभी चेस्ट में भी आपका बहुत सारा फुंसियाँ निकल सकता है, खुजली होता है, तो इसको भी सेबोरिक डर्मेटाइटिस बोलते हैं। और एक होता है आपका रोजासिया, एक्नी पिंपल भी कर सकता है, ये एक ही फंगस है। हाँ, ये फंगस बहुत ही बीमारी करता है, बहुत ज़्यादा बीमारी करता है। तो आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाइए, इसका इलाज करा लीजिए, ठीक हो जाएगा, ऐसे कोई टेंशन वाला बात नहीं है। तो इतना ही है और कुछ नहीं। मोटा मोटी हमने सारी चीज़ इसके लिए कवर कर लिया है। और कोई भी डाउट है तो मेरा यूट्यूब चैनल में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम सारे कमेंट्स पढ़ते हैं और सारे के सारे आंसर हम देते हैं। अगर आपका कोई भी रिश्तेदार हो, फ्रेंड्स हो, किसी को ये प्रॉब्लम है तो आपको ये वीडियो उनके साथ शेयर करना है, उनको भी बताना है कि क्या बीमारी है। और तो इसके साथ हम विदा देते हैं। Thank you, stay healthy, stay safe, stay at home. Thank you.